Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे एक कप दूध से एक किलो मिठाई। बहुत ही बढ़िया ये Rashbhari बनके तैयार होगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। आपको लेना है एक कप शुगर और उसी कप से एक कप पानी। अभी आपको फ्लेम मीडियम कर लेना है गैस का और इसे लगातार चलाते रहना है। हमें एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, बहुत ही सिंपल है ये चाशनी बनाना। आपको इसमें इलायची कूट के डाल देना है। थोड़ी देर उबालने के बाद आप चेक कर सकते हैं, बस ये इस तरीके से चिपचिपी होनी चाहिए। तो चाशनी हमारी बनके तैयार हो गई, पाँच से सात मिनट लगेंगे बस। अब हम एक कढ़ाई में एक चम्मच घी लेंगे, उसमें एक कप सूजी लेंगे। मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है क्योंकि ये सूजी थोड़ी मोटी थी। आप इसको भून लेना है, इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस थोड़ा सा आपको भून लेना है। उसके बाद इलायची पाउडर डाल देंगे। कुछ ऐसा कलर होने तक हमें इसे भूनना है। अब इसमें एक कप दूध डालना है आपको, बस एक कप। और अगर ज़रूरत हो तो चार से पाँच चम्मच और दूध डाल सकते हैं। बस ऐसा डो बन के ये तैयार हो जाएगा। कढ़ाई छोड़ चुका है। अब इसमें दो चम्मच मैदा डालिए और इसे बहुत ही बढ़िया से हमें गूँथ लेना है। अगर हाथ में चिपके तो आप थोड़ा सा तेल लगा लीजिए और इसे इस तरीके से गूँथ के एक बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट सा डो बनाना है आपको। अब एक छोटा सा नींबू के शेप का हमें एक लोई लेना है, इसमें हाथों से मसल के और आपको इसको ऐसा शेप देना है। आप इसको ऐसा भी रख सकते हैं, बिल्कुल ये क्रैक नहीं होना चाहिए, चिकना सा आपको बनाना है। टूथपिक से आप चाहें तो इस तरीके से डिज़ाइन दे सकते हैं। देखने में बहुत ही सुंदर ये Rashbhari बनके तैयार होगी। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है ताकि ये अंदर तक पक जाए। इसको उलट पलट के आप दोनों साइड से सेक लीजिए। बस इस कलर होने तक हमें इसे फ्राई करना है, ज़्यादा डार्क नहीं करना है। अब आप इसे चाशनी में डाल दीजिए। चाशनी को गैस पे रखिए, थोड़ा इसे गुनगुना करिए ताकि इसके अंदर तक ये चाशनी चली जाए। आप इसे चेक कर सकते हैं, ये बहुत ही सॉफ्ट बनके तैयार हुआ, एकदम मुंह में जाते ही घुल जाएगा। तो इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा। शेयर भी कर सकते हैं फ्रेंड्स फैमिली के साथ और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं ऐसे ही recipe के साथ।